हम डेटा की जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन पर बात कर रहे हैं उसी में एक टार्म हमने यूज की थी पहले आउट लायर इसको डिफाइन करते हैं स्क्यूनेस और कर्टासिस में से स्क्यूनेस हम कर चुकें कर्टासिस इसके बाद देखते हैं और अभी आउट लायर की बात करने लगें आउटलाइस में आप देखिए मैंने कोई data distribution बनाई जो आपके सामने बार नजर आ रहे हैं ये एक distribution है अब इसमें एक number है जो के बिल्कुल एक side पर अलेधा पड़ा हुआ है ठोटा सा एक बार बना हुआ है ये देखिए जो arrow के साथ blue arrow के साथ नजर आ रहे है बाकी सारा data एक एक तरफ जमा हुआ हुआ है और उसमें एक ये कोई data element है जो बिल्कुल एलेधा उससे बाहर कहीं बना हुआ है ऐसे data set को जो distribution से जो general distribution से बाहर निकल जाता है इसको आप outlier कहते हैं इन दूसरे लफजों में ये को extraordinary चीज़ है जो के बहुत सारे लोगों के response pattern से बिल्कुल ह बना हुआ है इसका मतलब है कि ये most likely ये उस population को या उस sample को belong नहीं करता या तो ये गलती से fill हुआ हुआ कोई number है या ये वैसे ही कोई जो अपने sample में किसी को select किया तो वो इस population का actually part नहीं था और गलती से इसमें आ गया इसका नुकसान क्या होता है अगर मैं इसको निकाल द करूं तो ये इस तरह की शकल का एक कव बनता है जो कि आप देखिए normal distribution के खसा करीब है अपनी शकल में more or less वैसे ही है लेकिन अगर मैं इस outlier को भी शामिल करके graph बनाना चाहूं तो आप देखिए कि आपको खाम खामे positively skewed नजर आ रहा है टेल लंबी हो गई है उसकी क्योंक इसकी इस तरफ को टेल लंबी है वो generally positively skewed data की अलामत था actually ये data skewed है नहीं तिरफ उस एक नंबर की वजह से data skewed होता हुआ नजर आ रहा है तो ऐसी सूरत हाल में कि जब आपके data set में कोई एक या दो या चंद लोगों का data ऐसा हो जो उस पूरे data को skewed कर दे हम उस data उस element को नि देते हैं क्योंकि देखिए इसके बगैर जो शकल थी data की वो अच्छा खासा नॉर्मल डेटा था तो लहाजा हम बजाए इसके कि इसको analysis में शामिल करें या इससे पढ़ें हम data cleaning के वक्त थी इस outlier को यहां से निकाल देंगे और सिर्फ इतना data इस्तमाल कर लेंगे इसको हम इस्तमाल नहीं करेंगे तो हमारे data के characteristics नॉर्मल हो जाएंगे और फिर हम उसके उपर statistical test trust के साथ apply कर सकते हैं